Hello students, myself Anurag Garg, senior faculty Motion Education Private Limited. आज जो पेपर अभी हुआ है JEE मेंस का डेट सेवनटीन्थ ऑफ March 2021 का सेकंड शिफ्ट का जो पेपर है उसका Chemistry पार्ट का हम solution लिखेंगे। ठीक है, तो इसको स्टार्ट करने से पहले, डिस्कशन से पहले एक इंट्रोडक्शन मैं देना चाहूँगा हमारी Chemistry टीम का, जिसमें सबसे पहले है mister Vijay Pratap Singh, senior faculty, inorganic chemistry deal करते हैं। उसके बाद फिर मैं बात करना चाहूँगा मिस्टर राम रतन द्विवेदी, बच्चे इनको आर डी सर के नाम से भी जानते हैं और ये फिजिकल Chemistry डील करते हैं यहाँ पर। नेक्स्ट मैं बात करना चाहूँगा मिस्टर प्रवेश गर्ग, आ, ये भी फिजिकल Chemistry ही डील करते हैं। उसके बाद फिर मैं बात करना चाहूँगा mister D N Pathak, D N Pathak sir, inorganic chemistry deal करते हैं यहाँ पर। और लास्ट में खैर ये तो आप लोग डेफिनेटली जानते ही होंगे, ए जी सर, जैसा कि आप लोग कहते हैं। ठीक है, चलो तो अब इसके बाद अब हम शुरू करेंगे सेवनटीन्थ March twenty twenty first shift two का Chemistry का solution. देखिए फर्स्ट को क्वेश्चन इसमें गिवन है, एक कॉलम मैचिंग टाइप का क्वेश्चन था। आ, इसमें दे रखा है list one, list two. List one में हमें दे रखा है केमिकल कंपाउंड, लिस्ट टू में दे रखा है यूज्ड एज। तो केमिकल जो इसमें दे रखे हैं उनका इसमें यूज़ बताना है। फर्स्ट इसमें कंपाउंड दे रखा है सुक्रालोस, सेकंड दे रखा है glyceryl ester of stearic acid, next sodium benzoate and last इसमें दे रखा है बायोथायोनॉल। और इधर जो यूजेस है वो दे रखा है ये synthetic detergent, artificial sweetener, antiseptic and food preservative. तो यहाँ पर सिंपल ये बायोमोलिक्यूल का मिस, ओ, सॉरी, Chemistry इन एवरीडे का ये क्वेश्चन है। आ, उसमें क्लियर कट एनसीईआरटी में ये सब दे रखा है, तो जिसने भी एनसीईआरटी बहुत अच्छे से पढ़ा होगा उसके लिए तो ये क्वेश्चन बिल्कुल आसान रहा होगा। तो इसमें देखिए जो सुक्रालोस होता है, सुक्रालोस यहाँ पर होता है, इसमें याद रखिएगा दिस इज आर्टिफिशियल स्वीटनर। वैसे इसको आप थोड़ा सा नेमिंग भी कर सकते हो। स्वीटनर बेसिकली होता है क्या, सुक्रोस जो होते हैं, मीठा जो होता है, स्वीटनर मतलब मीठा, और सुक्रोस से ही ये नाम बन पा रहा है सुक्रालोस। तो सुक्रालोस का यूज क्या है, एज ए आर्टिफिशियल स्वीटनर। उसके बाद सेकंड है इसमें glyceryl ester of stearic acid, ये तो डिटर्जेंट होता है, तो ये याद रखिएगा बी, बी का जो कॉम्बिनेशन बनेगा वो हो जाएगा first synthetic detergent. Next number C पर है सोडियम बेंजोएट, ये तो घर घर में काम में आता है भाई, प्रिजर्वेटिव होता है ये, तो इसको याद रखिएगा sodium benzoate that is food preservative. और एक होता है बायोथायोनॉल, ये एंटीसेप्टिक होता है, ठीक है। तो ये कॉम्बिनेशन अगर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर देखो इसमें लिखा हुआ अभी सुक्रालोस आर्टिफिशियल स्वीटनर है, glyceryl ester of stearic acid, synthetic detergent, sodium benzoate, food preservative and biothionol, ये क्या होता है, एंटीसेप्टिक। तो इसका जो परफेक्ट आंसर यहाँ पर है ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू। तो ये देखिए इसका जो ऑप्शन नंबर टू है यही इसका करेक्ट ऑप्शन होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें गिवन है, हमें दे रखा है रिएक्शन सीक्वेंस है C twelve H twenty two O eleven, ये कंपाउंड होता है सुक्रोज, लिखा हुआ भी है। जब इसका हाइड्रोलिसिस करते हैं तो बनता है one molecule of glucose and one molecule of fructose, और यहाँ पर लिखा हुआ है एंजाइम ए। तो हमें एक तो ये बताना है कि एंजाइम ए क्या होता है, और सेकंड दे रखा है ग्लूकोज को कन्वर्ट कर रखा है इथाइल अल्कोहल में, साथ में सी ओ टू गैस भी रिलीज होता है, फर्मेंटेशन प्रोसेस होता है। तो इसमें बताना है एंजाइम बी, मतलब enzyme A and enzyme B हमें बताना है। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है बायोमोलिक्यूल का, कार्बोहाइड्रेट का। जब हम ये टॉपिक पढ़ते हैं उसमें क्लियर कट ये बताया जाता है कि जब सुक्रोज को ग्लूकोज और फ्रक्टोज में कन्वर्ट करते हैं तो यहाँ पर इस केस में जो एंजाइम ए होता है वो होता है इन्वर्टेज, इन्वर्टेज एंजाइम लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। और जब ग्लूकोज से अल्कोहल बनाते हैं फर्मेंटेशन प्रोसेस में तो इसमें ये वाला जो एंजाइम होता है वो होता है जाइमेज एंजाइम। क्लियर कट ये तो बताया जाता है और ये डेफिनेटली पता भी होता है जनरली बच्चों को। तो इसका जो करेक्ट यहाँ पर ऑप्शन होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, ए होगा इन्वर्टेज एंजाइम एंड बी होगा जाइमेज एंजाइम। ओके, नेक्स्ट देखिए इसमें क्वेश्चन नंबर थर्ड दे रखा है the correct pair of the ambident nucleophile. तो यहाँ पर देखिए उसमें मैं दे रखा first is A G C N and K C N, third दे रखा सिल्वर, बी दे रखा silver carboxylate and potassium carboxylate, इस वाले में silver nitrate, silver nitrate, silver nitrate and potassium nitrate, और एक दे रखा है A G I and K I. तो यहाँ पर इस केस में देखिए ये जो ए जी सी एन और के सी एन है इसमें जो सी एन माइनस है, यहाँ पर देखिएगा ए जी सी एन का स्ट्रक्चर बेसिकली होता क्या है, ये होता है A G C triple bond N और के सी एन का होता है K C triple bond N, K, K पे चार्ज प्लस सी एन पे चार्ज माइनस। यहाँ पर देखिए जो पोटेशियम है बेसिकली पोटेशियम है क्या, एस ब्लॉक एलिमेंट है, और एस ब्लॉक एलिमेंट है तो ये कैसा कंपाउंड बनाता है, आयोनिक कंपाउंड बनाते हैं, यस और नो। यहाँ पर सिल्वर है, सिल्वर कैसा एलिमेंट, डी ब्लॉक एलिमेंट, और डी ब्लॉक एलिमेंट मीन्स जो कंपाउंड बनाते हैं वो कोवेलेंट टाइप के कंपाउंड बनाते हैं। तो यहाँ पर देखो बेसिकली जो सी एन माइनस है इसमें लोन पेयर कार्बन के पास भी है और लोन पेयर एन के पास भी है।
तो न्यूक्लियोफिलिक अटैक में कार्बन भी अटैक कर सकता है और नाइट्रोजन भर, नाइट्रोजन भी अटैक कर सकता है। जैसे अगर KCN हम लें तो इस केस में न्यूक्लियोफिल, न्यूक्लियोफाइल कौन होगा, न्यूक्लियोफिलिक अटैक किसके थ्रू होगा, कार्बन के थ्रू होगा। लेकिन अगर AgCN है तो AgCN कंपाउंड कैसा है, ये तो कोवेलेंट कंपाउंड है, इसमें तो लोन पेयर कार्बन के पास नहीं है, किसके पास है, N के पास है। तो इस केस में जो अटैक होगा वो किसके थ्रू होगा, N के थ्रू होगा। तो यहां पर कुल मिलाकर जो सी एन माइनस है, जो सी एन माइनस ये है, ये कैसे होंगे, एम्बिडेंट न्यूक्लियोफाइल होंगे, ठीक है। इसी टाइप से यहां पर ये तो होंगे ही होंगे। एक यहां पर ये देखो सिल्वर नाइट्रेट की अगर हम बात करें तो ये होता है A G O N double bond O और एक होता है K plus O minus N double bond O. अब इस केस में देखिए यहां पर फिर सिल्वर, यहां पोटेशियम। पोटेशियम कैसा, एस ब्लॉक एलिमेंट, क्या कंपाउंड बनाएगा, आयोनिक कंपाउंड बनाएगा। आयोनिक कंपाउंड बनाएगा तो लोन पेयर यहां पर O के पास भी है, लोन पेयर यहां पर N के पास भी है। चूंकि N यहां पर न्यूट्रल है, ऑक्सीजन यहां पर नेगेटिव चार्ज है, तो डेफिनेटली इसकी न्यूक्लियोफिलिसिटी N से तो ज्यादा होगी। तो यहां पर अटैक कौन करेगा, ऑक्सीजन करेगा। लेकिन जब सिल्वर इससे अटैच्ड है, सिल्वर फिर से वही बात, डी ब्लॉक एलिमेंट है, कंपाउंड क्या बनाएगा, कोवेलेंट कंपाउंड बनाएगा। तो इस केस में जो अटैक होगा वो कौन करेगा, N अटैक करेगा। तो यहां पर भी हम कहेंगे जो ये होता है वो एक एम्बिडेंट न्यूक्लियोफाइल होता है। तो इसका आंसर ए बी होगा एंड सी बी होगा। और ए और सी के अगर हम बात करें तो इसका जो ऑप्शन फर्स्ट है यही इसका करेक्ट आंसर होगा।
17th March evening shift के नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4 को अगर आप ध्यान से देखें तो थर्मोडायनेमिक्स का थ्योरेटिकल क्वेश्चन है और बहुत आसान सा सवाल है, मतलब जिसको एंट्रोपी नाम सुना है उसको सीधे हो जाएगा। Which of the following processes entropy decreases, आपको ये बताना है एंट्रोपी डिक्रीज किस किस में होगा। तो फ्रीजिंग ऑफ वाटर हो रहा है 0 पर, माइनस टेन पर, अगर फ्रीज हो रहा है तो एंट्रोपी घटना ही घटना है। यहाँ पर delta N G less than 0 है, delta N G less than 0 है तो यहाँ पर भी एंट्रोपी घटना है, राइट। तो इस तरह से अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ डेल्टा एस लेस देन 0, यहाँ डेल्टा एस लेस देन 0, यहाँ डेल्टा एस। और सरफेस Chemistry में आपने पढ़ा ही है एड्जॉर्प्शन जो है वो एंट्रोपी घटाता है। लेकिन NaCl जब पानी में डिसॉल्व होगा तो टूट जाएगा, Na प्लस और Cl माइनस आयन में लैटिस पूरा बिखर जाएगा, तो यहाँ एंट्रोपी बढ़ेगी। तो A B C D इन चारों में एंट्रोपी घट रही है, लेकिन इसमें एंट्रोपी बढ़ रही है। तो ए बी सी डी चार जगह एंट्रोपी घटती है, तो आंसर होना चाहिए A B C and D only, that is option 1, right. So correct answer for this question is option 1। बहुत आसान सा सवाल थर्मोडायनेमिक्स का एंट्रोपी पर।
Match list first with list second. ये कोऑर्डिनेशन Chemistry का आइसोमेरिज्म का बहुत ही सिंपल प्रॉब्लम है, जिसे आप लोगों ने सबने सॉल्व कर लिया ही होगा। ये जैसे कॉम्प्लेक्स दिया है सी ओ एन एच थ्री का ऑल सिक्स, सी आर सी एन का ऑल सिक्स, दोनों कोऑर्डिनेशन स्फीयर हैं। इन दोनों में अगर लिगेंड का एक्सचेंज करा दें, ये जो है कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म शो करेगा, लिगेंड का एक्सचेंज करा दें तो। यहाँ ये कौन सा लिगेंड है, ये जो अपनी डोनर साइड बदल सकता है, एम्बिडेंट लिगेंड है। तो ये अगर और नाइट्रोजन की जगह ऑक्सीजन के थ्रू बॉन्डिंग करेगा तो ये लिंकेज बदल लेगा, तो कौन सी आइसोमेरिज्म शो करेगा, लिंकेज। देखो अगर वाटर मॉलिक्यूल बाहर ले आए तो वाटर का मॉलिक्यूल अगर कोऑर्डिनेशन स्फीयर में और आयोनिक स्फीयर में डिफरेंट नंबर में दिखाई दे जाए तो ये कौन सी आइसोमेरिज्म होती है, सॉल्वेट आइसोमेरिज्म। तो ये सॉल्वेट आइसोमेरिज्म शो करेगा। और ये जो लास्ट वाला है, ये सिस फॉर्म अगर आप बनाते हो इसका, तो इसमें पीओएस नहीं आती, ये पढ़ा भी होगा आपने। क्रोमियम दोनों ऑक्सैलेट को बॉन्डेड कर लो, ये डोनर एटम ऑक्सीजन है और दो क्लोरीन है, इसका सिस फॉर्म बन गया ये। और ये जानते हैं आप, ये वाला जैसे ऑक्सीजन प्लेन के ऊपर से और ये बॉन्ड जो बना करके ऑक्सीजन है नीचे से, ये प्लेन के ऊपर है, ये बॉन्ड ऐसे, ये प्लेन के नीचे बॉन्ड ऐसे, ये दोनों बॉन्ड सुपर इम्पोज नहीं करते कभी भी, तो इसमें पीओएस नहीं आएगी। तो ये ऑप्टिकल क्या होगा, एक्टिव और ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा। The common positive oxidation state for an element with atomic number 24 are. NCERT का डी ब्लॉक का ऑक्सीडेशन स्टेट का क्वेश्चन है। क्रोमियम की अगर आपने ऑक्सीडेशन स्टेट देखी हो, ये क्रोमियम है, एटॉमिक नंबर 24 यानी क्रोमियम, और क्रोमियम की आपने ऑक्सीडेशन स्टेट देखी होगी तो ये प्लस टू से और प्लस सिक्स तक ऑक्सीडेशन शो करता है। इसका आंसर होगा 4। The set of element that differ in mutual relationship from those of the other sets is. ये डायगोनल रिलेशनशिप का क्वेश्चन है, ये आपने पढ़ा होगा, lithium, beryllium, boron, carbon, sodium, magnesium, aluminium, silicon. ये लिथियम मैग्नीशियम के साथ, बेरिलियम एल्यूमिनियम के साथ और बोरॉन सिलिकॉन के साथ डायगोनल रिलेशनशिप शो करता है, लेकिन लिथियम और सोडियम में कोई डायगोनल रिलेशनशिप नहीं होती। तो इसका आंसर आएगा सेकंड, सोडियम और लिथियम में कोई डायगोनल रिलेशनशिप नहीं होगी।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन है, इसमें दे रखा है given below are two statement. Statement number first दे रखा है 2 methyl butane on oxidation with K M N O four gives 2 methyl butane 2 ol. Okay, and second statement दे रखा है an alkane can be easily oxidise to corresponding alcohol with K M N O four. तो इसमें देखो, जब हम हाइड्रोकार्बन पढ़ते हैं और हाइड्रोकार्बन में एल्केन का ऑक्सीडेशन रिएक्शन पढ़ते हैं तो उसमें ये क्लियर कट कहा जाता है कि ऐसा एल्केन, ऐसे अल्केन जिसके अंदर 3 डिग्री हाइड्रोजन एटम प्रेजेंट हो, जैसे यही वाला केस देखो, दिस इज आइसोब्यूटेन। आइसोब्यूटेन में ये कार्बन कैसा है, 3 डिग्री कार्बन है। इस 3 डिग्री कार्बन पर H प्रेजेंट है, तो जब इसका रिएक्शन, इसका रिएक्शन हम एसिडिक के एम एन ओ फोर से करते हैं तो इसका ऑक्सीडेशन होकर कंपाउंड बनते हैं अल्कोहल। तो एल्केन का अल्कोहल में ऑक्सीडेशन पॉसिबल है, लेकिन कंडीशन ये है कि वहाँ पर, अ, 3 डिग्री हाइड्रोजन एटम प्रेजेंट होना चाहिए। तो इसमें जो स्टेटमेंट नंबर फर्स्ट है, अब देखिए इसका जो solution दे रखा है, यहाँ पर कंपाउंड हमें क्या दे रखा है, कंपाउंड दे रखा है 2 मिथाइल ब्यूटेन। तो ये देखिए ये कंपाउंड रहा 2 मिथाइल ब्यूटेन का रिएक्शन जब के एम एन ओ फोर से करेंगे इसका ऑक्सीडेशन होगा तो क्या होगा, ये जो 3 डिग्री हाइड्रोजन है इस ये कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, ओ एच में। तो ये कंपाउंड आइसोपेंटेन से कंपाउंड बन जाता है टर्शरी पेंटाइल अल्कोहल। तो ये ऑक्सीडेशन सिर्फ वही अल्कोहल, वही अल्केन शो करते हैं जिसमें 3 डिग्री हाइड्रोजन एटम प्रेजेंट हो। लेकिन अगर नॉर्मल अल्केन है, स्ट्रेट अनब्रांच कार्बन चेन है, उनका इस टाइप का कोई ऑक्सीडेशन नहीं होता है, नो रिएक्शन शो करते हैं ये। आई बात समझ में? तो इस बेसिस पर अगर हम कहें तो यहाँ पर जो इसका, आ, आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा स्टेट नंबर 2। क्या होगा, स्टेटमेंट नंबर फर्स्ट जो दे रखा है वो तो करेक्ट है, but statement number second is incorrect. तो सेकंड ऑप्शन ही इसका करेक्ट आंसर होगा।
Among the following the linear species is, तो देखो ये जो एजाइड आयन है एन थ्री माइनस, इस एजाइड आयन का स्ट्रक्चर कुछ ये बनेगा, minus minus plus, S P hybridization और इसकी लीनियर स्ट्रक्चर बनेगी। बाकी सी एल टू ओ की बनाओगे तो बेंट शेप बनेगी, एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन होगा, दो लोन पेयर, बेंट शेप बनेगी। ओ थ्री की बनाओगे ओजोन की तो इसकी भी बेंट शेप बनेगी, एक लोन पेयर, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन, और एन ओ टू की भी बेंट शेप बनेगी, एक अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन, इसकी लीनियर शेप बनेगी एजाइड आयन की।
Next is question number 10। Question number 10 surface chemistry का है। आप सबको पता है सरफेस का सवाल आता ही आता है। नेगेटिव सॉल्व को कोएगुलेट कराना है तो सबसे पहले तो हमें कटायन चाहिए। अगर कटायन चाहिए तो इसे क्रॉस मारो, इसे क्रॉस मारो। The species that has the highest flocculating power, सबसे अच्छा या सबसे हाई फ्लोकुलेटिंग पावर, तो मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज के प्रोपोर्शनल होता है फ्लोकुलेटिंग पावर। अगर आप देखें तो मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज के प्रोपोर्शनल होता है। अगर, अगर आप यहाँ पर देखें तो Na प्लस पर मैग्नीट्यूड जो है वो 1 है और इस पर जो है वो 2 है, तो ये आंसर हो जाएगा। हार्डी शुल्जे रूल है, नेगेटिव के लिए कटायन चाहिए, पॉजिटिव के लिए अनायन चाहिए, और जितना मैग्नीट्यूड ऑफ चार्ज होगा उतना ही उसका पावर ज़्यादा होगा या उसकी वैल्यू उतनी ही कम होगी। तो correct answer is barium 2 plus, hence option number 3 is the correct answer for this question.
Functional group that are responsible for the ion exchange property of cation and anion exchange resin respectively are. NCERT का हाइड्रोजन एंड इट्स कंपाउंड में जो वाटर है उसकी हार्डनेस का क्वेश्चन है। जो आपके कैटायन एक्सचेंजर होते हैं वो क्या होते हैं? कैटायन एक्सचेंजर कौन होते हैं इसमें? ये होते हैं organic acid, R C double O H और R S O three H. NCERT का क्वेश्चन है हाइड्रोजन एंड इट्स कंपाउंड का वाटर की हार्डनेस का। इसमें कैल्शियम और मैग्नीशियम आयन के कारण हार्डनेस होती है वाटर में, और ये दोनों इस H प्लस के साथ एक्सचेंज करके और हार्डनेस को हटा देते हैं। ऑल ट्वाइस सी ए या एम जी आ जाएगा। इसी तरह आपने अगर R C double O H लिया है तो ऑल ट्वाइस सी ए या एम जी आ जाएगा। इसी तरह एनाइन एक्सचेंजर होता है, एनाइन एक्सचेंजर रेजिन, ये क्या होते हैं? प्राइमरी अमीन होते हैं। वाटर में डालोगे तो पहले तो ये क्या फॉर्म कर लेंगे? हाइड्रोक्साइड, और ये फिर जो हाइड्रोक्साइड बनेगा R N H three O H, ये वाटर में जो हार्डनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल एनाइन होते हैं क्लोराइड सल्फेट, उनके साथ ये एक्सचेंज कर लेते हैं R N H three C L या फिर आर एन एच थ्री का होल ट्वाइस एस ओ फोर और प्लस ओ एच माइनस। तो इस तरह से वाटर में हार्डनेस रिमूव हो जाती है। तो यहाँ पर पूछ रहे हैं ये ion exchanger property cation and anion, तो कैटायन एक्सचेंजर तो ये हो गया और एनाइन एक्सचेंजर ये हो गया।
ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन है, uh, choose the correct statement regarding the formation of carbocation A and B given. तो यहाँ पर एक कंपाउंड हमें दे रखा है वन ब्यूटीन, इस पर अटैक करा रखा है एच बी आर का। तो इसमें यहाँ पर ऐसे दो टाइप के कैटायन हमें दे रखे हैं, ये वन डिग्री कार्बोकेटायन है, ये टू होगा सी एच टू, और एक ये दे, ये तो वन डिग्री कैटायन दे रखा है और एक ये टू डिग्री कार्बोकेटायन दे रखा है। अब इसके लिए हमें कुछ यहाँ पर स्टेटमेंट दे रखा है, क्या दे रखा है? First number, carbocation A is more stable and formed relatively at fast rate, faster rate. Second दे रखा carbocation is B, carbocation B is more stable and formed relatively at faster rate. तो भाई सिंपल सी बात है, इस केस में यही जो, ये जो रिएक्शन है हाइड्रोकार्बन का क्वेश्चन है, एल्कीन के हम जो रिएक्शन पढ़ते हैं हाइड्रो हैलोजिनेशन ऑफ एल्कीन, जिसमें हम मार्कोनिकॉफ एडिशन की भी बात करते हैं, तो बस वहीं से ये क्वेश्चन बना है। इस केस में जो डबल बॉन्ड गिवन है ये कहाँ पर है? Between one degree and two degree carbon. Alkyne, sorry alkene कैसे बिहेव करता है? एज ए न्यूक्लियोफाइल। क्या होगा? ये जो पाई बॉन्ड होगा ये इस पर शिफ्ट होगा एंड ये सी का अटैक किस पर होगा? एच प्लस पर होगा। तो कुल मिलाकर इसमें जो प्लस बनेगा वो ये वाला प्लस बनेगा। देखो ये वाला कैटायन कैसा है, ये वन डिग्री कार्बोकेटायन है एंड ये टू डिग्री कार्बोकेटायन है। और अगर किसी कार्बोकेटायन में रेजोनेंस नहीं हो रहा है तो उस केस में हम उनकी, उसकी स्टेबिलिटी को हाइपर कॉन्जुगेशन से सॉल्व करते हैं on the basis of number of alpha hydrogen. तो यहाँ पर देखो ये कैटायन ले लें चाहे ये कैटायन ले लें, इसमें कहीं पर कोई रेजोनेंस नहीं है। तो रेजोनेंस अगर नहीं है तो हम किसकी बात करेंगे? हाइपर कॉन्जुगेशन की बात करेंगे। हाइपर कॉन्जुगेशन में क्या चेक करेंगे? अल्फा एच। तो इसमें कितने अल्फा एच? टू अल्फा एच। इसमें कितने अल्फा एच? Three plus two five alpha H. तो ये वाला जो बी कार्बोकेटायन है ये मोर स्टेबल होगा, और अगर ये मोर स्टेबल है तो डेफिनेटली इसका फॉर्मेशन भी तो फास्ट होगा। तो ऑप्शन वाइज अगर हम देखें तो यहां पर इसका जो सेकंड ऑप्शन है यही इसका करेक्ट आंसर होगा। Carbocation B is more stable and formed relatively at very faster rate. बहुत ही इजी क्वेश्चन कह सकता हूं मैं, मतलब ऑर्गेनिक में इससे इजी क्वेश्चन अब क्या बन सकते हैं, ऐसा मुझे लगता है। बिल्कुल आसान क्वेश्चन था और मैं मानता हूं कि ऑलमोस्ट, आ, सभी स्टूडेंट्स ने जिसने भी पढ़ा होगा उसने इसको बनाया भी होगा। ठीक है, तो करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा option number B, second number. ठीक है, दे, दे रखा है B carbocation is more stable due to more hyper conjugation and it forms relatively faster rate compound to A. ठीक है, तो करेक्ट आंसर इसका टू हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन है, इसमें हमें यहाँ पर दे रखा है C seven H seven N two O C L का रिएक्शन इथाइल अल्कोहल से करें तो एक कंपाउंड ये बना रखा है, एनिसोल बना रखा है, आ, एक बना रखा है N two plus X plus Y बना रखा है। अब क्वेश्चन दे रखा है in the above reaction the structure formula of A of X and Y respectively are, मतलब बताना है कि इसमें ये एक्स क्या होगा और ये वाई क्या होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले हम देखें कि जो C seven H seven N two O C L है इसका स्ट्रक्चर क्या पॉसिबल है। तो अगर आप ऑप्शंस अगर देख रहे हैं तो इसमें इन सभी में यहाँ पर पैरामिथॉक्सी ये दे रखा है, इसमें भी पैरामिथॉक्सी एन टू सी एल दे रखा है, मतलब पैरामिथॉक्सी बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड। तो ये वाला जो स्ट्रक्चर है ये इसको मैच कर रहा है इस केस में, ठीक है। तो यहाँ पर इसमें देखिए ये तो क्लियर है कि ये जो कंपाउंड ए हमें दे रखा है वो इस टाइप का कोई कंपाउंड होगा। अब अगर इसका रिएक्शन हम C two H five O H से कराएं तो बताइए कंपाउंड क्या बनता है, ये तुम्हें याद होगा, ये रिएक्शन हम पढ़ाते भी हैं क्लास में। यहाँ पर ये हमने एक कंपाउंड लिखा बेंजीन से अटैच्ड एन टू सी एल और यहाँ पे कौन ओ और एम ई की रिएक्शन जब C H three C H two O H से करते हैं तो यहाँ पर ये जो कंपाउंड होता है इसको तो बेंजीन में कन्वर्ट कर देता है। तो यहाँ पर इस केस में ये कंपाउंड इसमें बनेगा, ये लिखा हमने यहाँ पर ओ सी एच थ्री, ठीक है, ओ सी एच थ्री मतलब एन टू सी एल हटेगा तो यहाँ तो एच आ जाएगा, एच आ जाएगा और इस वाले पार्ट का खुद का क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा। इसका जब खुद का ऑक्सीडेशन होगा तो ये कन्वर्ट हो जाएगा C H three C H double bond O में, ये बनेगा। इसके अलावा यहाँ से एन टू लीव करेगा, ठीक है, एन टू भी यहाँ से लीव करेगा, ये हमने लिखा एन टू प्लस यहाँ से इस केस में ये जो, अ, सी एल है ये सी एल भी यहाँ से लीव करेगा एज ए सी एल माइनस, और C L minus H plus के साथ मिलकर क्या बना देगा, एच सी एल बना देगा, ठीक है। तो इसमें अगर हम देखें तो यहाँ पर हमें ये तो कंपाउंड दे ही रखा है, एन टू भी दे रखा है, एक्स और वाई यहाँ पर क्या होगा, तो एक्स यहाँ पर हो जाएगा C H three C H O और साथ में होगा एच सी एल। तो अगर ऑप्शंस में हम ये सब देखें तो इसमें क्लियर कट यहाँ पर समझ में आ रहा है कि इसका जो ऑप्शन नंबर सेकंड है, ये ऑप्शन नंबर सेकंड मतलब कौन सा, ये और ये दोनों यहाँ पर एक्स और वाई होंगे। इसमें यहाँ पर ये चीज़ खैर हट जाएगी, ये चीज़ हट जाएगी, सिंपल बेंजीन बन जाएगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा option number two. Okay, next question इसमें गिवन है, fructose is an example of. तो बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है ये तो। ग्लूकोज और फ्रक्टोज हम लोग पढ़ते हैं इसी, ग्लूकोज में एल्डिहाइड ग्रुप होता है और फ्रक्टोज में कीटोन ग्रुप होता है। तो अगर मैं यहाँ पर फ्रक्टोज का हम स्ट्रक्चर बनाएं तो इसका स्ट्रक्चर होता है C H two single bond O H, और इस केस में यहाँ पर देखो, आ, इस बॉन्ड को हम हटा दें, तो इसमें देखो ये लिखा हमने C double bond O, then यहाँ पर ओ एच एच ये एच, तो इस तरफ कौन होता है ओ एच, यहाँ पर एच, यहाँ पर ओ एच एंड लास्ट में सी एच टू ओ एच। ठीक है, ये जो कंपाउंड होता है इसको बोलते हैं फ्रक्टोज। अब इसमें देखो फ्रक्टोज में कितना कार्बन, सिक्स कार्बन है। सिक्स कार्बन का मतलब हेक्सोज शुगर हुआ। चूंकि यहाँ पर कीटोनिक ग्रुप है, कीटोनिक ग्रुप है, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, कीटो हेक्सोज। कीटो का मतलब कीटोन है, हेक्सोज का मतलब सिक्स कार्बन का है, इसलिए इसका जो परफेक्ट आंसर होना चाहिए वो हो जाएगा इसका option number four, that is keto hexose.
Uh, next question is again from environmental chemistry, eutrophication. अगर आप देख ध्यान से देखें तो बायोलॉजिकल वर्ड है, लेकिन हमारे एनवायरमेंटल Chemistry में वाटर पॉल्यूशन में है। यूट्रोफिकेशन इज और are incorrect reason for the eutrophication. तो इनकरेक्ट रीजन में अगर आप फर्टिलाइजर्स काफ़ी यूज़ करते हैं, डिटर्जेंट्स काफ़ी यूज़ करते हैं, प्लांट पॉपुलेशन वाटर बॉडीज़ में काफ़ी हो जाता है, राइट, तो इस तरह की बात होती है तो यूट्रोफिकेशन हो सकता है। लेकिन वाटर बॉडी में न्यूट्रिएंट्स का कम होना जो प्लांट ग्रोथ को रोकते हैं, ये किसी भी तरह से यूट्रोफिकेशन का कारण नहीं है। हेंस इस क्वेश्चन का आंसर होगा incorrect, uh, reason for eutrophication is the lack of nutrients in the water body, right? So that is the D only will be the answer.
ये देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कंपाउंड दे रखा है, primary, secondary and tertiary amine can be separated using. तो भाई प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी अमाइन का अगर हम टेस्ट की बात करते हैं तो एक टेस्ट आप लोगों ने पढ़ा होगा जिसको बोलते हैं हिंसबर्ग टेस्ट, ठीक है ना, ये बिल्कुल वैसा ही है। यहाँ पर देखिए ऑप्शन दे रखा para toluene sulfonyl chloride, chloroform and KOH, acetyl amide and benzyl sulphonic acid. तो देखिए primary, secondary and tertiary amine का अगर हम टेस्ट कर रहे हैं तो ऐसा रिएजेंट होना चाहिए जो इन तीनों कंपाउंड के साथ डिफरेंट रिएक्शन शो करे, डिफरेंट कंपाउंड के साथ मतलब अलग-अलग कंपाउंड के साथ डिफरेंट रिएक्शन शो करे। तो यहाँ पर देखो इस केस में ये हमने लिखा है आर एन एच टू, ये कौन सा amine, this is one degree amine, R two N H two degree amine और एक आर थ्री एन, ये थ्री डिग्री अमाइन है। और जो कंपाउंड यहाँ पर दे रखा है वो क्या दे रखा है, सेपरेटेड बाय पैराटोलुइन सल्फोनाइल क्लोराइड का स्ट्रक्चर क्या होगा, ये देखो ये कंपाउंड है, बेंजीन पर एस ओ टू सी एल हमने लिखा तो ये हुआ बेंजीन सल्फोनाइल क्लोराइड की पैरा पोजीशन पर एक सी एच थ्री लगा दिया तो ये टोलुइन भी हो गया, पैरा पोजीशन पे लिखा है। तो जब आर एन एच टू का रिएक्शन इससे करेंगे तो क्या होता है, इसका एच और इसका सी एल, एच सी एल की फॉर्म में एलिमिनेट हो जाता है। तो इससे अटैच्ड होता है एस ओ टू से अटैच्ड होता है एन एच आर, ठीक है, सल्फोन अमाइड ग्रुप बनता है। ये सल्फोन अमाइड की रिएक्शन जब NaOH से कराते हैं, बेस से कराते हैं, तो ये कंपाउंड इस बेस में सॉल्यूबल होता है। क्यों सॉल्यूबल होता है? रीजन ये है कि आर एन एच में यहाँ पर ये H है और ये H एसिडिक नेचर का होता है। अरे बात में इसका अगर हम और ठीक से स्ट्रक्चर लिखें तो ये बनता है R N H then S double bond O double bond O, then यहाँ पर बेंजीन और यहाँ पर एम ई, ये एक प्रेसिपिटेट फॉर्म होता है। तो चूंकि इस एन से अटैच ये हाइड्रोजन होता है, ये हाइड्रोजन एसिडिक होता है, इसलिए बेस के साथ इसकी रिएक्शन पॉसिबल होती है, मतलब ये कंपाउंड बेस में सॉल्यूबल होता है। अब यही कंपाउंड अगर हम आर टू एन एच से कराएं, मतलब टू डिग्री अमाइन से कराएं, तो क्या होगा, टू डिग्री अमाइन में ये सल्फोन अमाइड तो बनेगा, लेकिन यहाँ पर इस एन के पास कोई हाइड्रोजन एटम प्रेजेंट नहीं होता है, इसलिए ये बेस के अंदर सॉल्यूबल नहीं होता है। तो वन डिग्री अमाइन और टू डिग्री अमाइन तो यहाँ पर सेपरेट हो गए। अब थ्री डिग्री अमाइन की अगर हम रिएक्शन करें तो थ्री डिग्री अमाइन की रिएक्शन इस कंपाउंड से होती ही नहीं है, ये तो रिएक्शन ही शो नहीं करता है। कहने का मतलब इसमें भी पीपीटी बनता है, इसमें भी पीपीटी बनता है, इसका पीपीटी एल्कलीज में सॉल्यूबल होता है, इसका पीपीटी इनसॉल्यूबल होता है, और ये तो रिएक्शन ही शो नहीं करता है। तो इस रिएजेंट से, इस रिएजेंट से हम primary, secondary and tertiary amine को डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो हो जाएगा option number first.
Match list first with list, list second. Hematite और मैग्नेटाइट आयरन के ओर हैं, फॉर्मूला पता ही है। हेमेटाइट का एफ ई टू ओ थ्री और मैग्नेटाइट का एफ ई थ्री ओ फोर। तो ये तो हो गया हेमेटाइट और ये हो गया मैग्नेटाइट, ये दोनों आयरन के ओर हैं। बॉक्साइट एल्यूमिनियम का ओर है और मैलाचाइट कॉपर का ओर है। तो ए का हो गया आपका सेकंड, बी का फर्स्ट, ए का सेकंड, बी का फर्स्ट, सी का फोर और डी का कौन सा हो गया थर्ड। आंसर होगा इसका four. The set that represent the pair of neutral oxide of nitrogen है। आप जानते हैं कि नाइट्रोजन के दो ऑक्साइड न्यूट्रल होते हैं, कौन से? जिनमें ऑक्सीडेशन स्टेट नाइट्रोजन का कम है, एनओ और एन टू। ये भी एनसीईआरटी का पी ब्लॉक का नाइट्रोजन फैमिली का क्वेश्चन है। वैसे तो टोटल जो है चार ऑक्साइड को अपन न्यूट्रल कंसीडर करते हैं, एनओ, एन टू ओ, एच टू ओ और सीओ। और नाइट्रोजन के दो ऑक्साइड न्यूट्रल हैं, एनओ और एन टू ओ। लोअर ऑक्सीडेशन में ये दोनों न्यूट्रल होते हैं, बाकी तीनों ऑक्साइड नाइट्रोजन के वो एसिडिक नेचर के होते हैं।
ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, nitrogen can be estimated by Kjeldahl method for which of the following compound. तो ये भी खैर, अ, सिंपल सा क्वेश्चन हम कह सकते हैं। अ, इस केस में याद रखिएगा, जब, अ, क्लियर कट ये लिखा हुआ है, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि जेल्डाल मेथड में नाइट्रोजन का डि-, डिटेक्शन, उन नाइट्रोजन का डि-, डिटेक्शन नहीं कर सकते हैं जिसमें या तो डबल बॉन्ड हो या फिर ट्रिपल बॉन्ड हो, ठीक है। तो इस वाले केस में देखो यहाँ पर एन आर, ये कौन सा ग्रुप है, डाई एजो ग्रुप है। डाई एजो ग्रुप का हम एस्टिमेटेड उसको नहीं कर सकते जेल्डाल मेथड से। यहाँ पर देखो N O two, N O two में भी क्या है, एन डबल बॉन्ड ओ है, इसको भी इससे एस्टिमेट नहीं कर सकते, इसको भी नहीं कर सकते। अच्छा, नाइट्रोजन अगर बेंजीन रिंग में डायरेक्टली प्रेजेंट हो इस टाइप से, और यहाँ पर भी डबल बॉन्ड आ रहा है, इसको भी एस्टिमेट नहीं कर सकते। मतलब तो कुल मिलाकर इसमें जो आंसर हो जाएगा वो ये वाला, जो नाइट्रोजन है वो कैसा होना चाहिए, सिंगल बॉन्डेड नाइट्रोजन होना चाहिए। तो इस क्वेश्चन का जो परफेक्ट एंड सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number fourth.
Of the byproduct formed during the recovery of ammonia from Solvay process. Solvay process में अमोनिया की रिकवरी करते हैं तो कौन सा बाय प्रोडक्ट बनता है? देखो ये सॉल्वे प्रोसेस आपने पढ़ा होगा, अमोनिया के solution में आप क्या करते हो, CO2 पास करते हो, तो क्या बनता है, एसिड बेस रिएक्शन होती है और अमोनियम बाइकार्बोनेट बन जाता है। इस अमोनियम बाइकार्बोनेट में आप फिर क्या डालते हो, ब्राइन। ब्राइन यानी सोडियम क्लोराइड का एक्वा solution. तो सोडियम का बाइकार्बोनेट बनेगा और साथ में अमोनियम क्लोराइड। ये स्पैरिंगली सॉल्युबल है ये, तो इसका प्रेसिपिटेट टाइप बन जाएगा, इसे अपन अलग कर लेते हैं। ये solution में रहता है, इससे अमोनिया की रिकवरी करते हैं। तो रिकवरी ऑफ अमोनिया, तो अमोनिया की रिकवरी इस solution से करते हैं जिसमें अमोनियम का क्लोराइड है। और ये जानते ही हो, all ammonium salt give ammonia with alkali, और अल्कली यहाँ लेते हैं कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, क्योंकि यहाँ CO2 बनाने के लिए कैल्शियम कार्बोनेट को हीटेड करते हैं अपन, इससे अपन CO2 बनाते हैं जो यहाँ काम आती है। ये जो कैल्शियम का ऑक्साइड है इसे वाटर में डाल करके और इससे क्या बना लेते हैं, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। ये यूज में लाया जाता है यहाँ। ये यहाँ से H प्लस निकाल लेगा क्योंकि स्ट्रॉन्ग कॉन्जुगेट बेस है, तो कैल्शियम का क्लोराइड बनेगा, ये बनता है बाय प्रोडक्ट। अमोनिया तो अपन रिकवर कर ही रहे हैं, तो अमोनिया रिकवर हो जाएगी प्लस वाटर। तो अमोनिया की रिकवरी में calcium chloride as a by product बनता है। सॉल्वे प्रोसेस है पूरा।
बच्चों आइए बात करते हैं अब सेक्शन बी पर, इंटीजर टाइप पर। पहला सवाल देखिए, काइनेटिक्स का बहुत आसान सवाल, एलिमेंट्री रिएक्शन है। एलिमेंट्री रिएक्शन है तो आपको इसका रेट लॉ पता है, ऑर्डर पता है। For a certain quantity of reactants if the volume of reaction vessel is reduced by a factor of 3, यानी वॉल्यूम 1/3 कर दिया है हमने, वॉल्यूम 1/3 कर दिया तो कंसंट्रेशन थ्राइस हो गया है, the rate of reaction increases by a factor. तो आपको एलिमेंट्री के बारे में पता है दैट आर ओ आर का अगर आप एलिमेंट्री की बात करते हैं तो यहाँ पर हम लिखेंगे जो कोफिशिएंट है वही ऑर्डर हो जाएगा। तो इस तरह से हमारे पास concentration of A to the power 2 यानी order with respect to A is 2 and order with respect to B two is also 1, right. तो इस तरह से, अ, ओवरऑल ऑर्डर 3 हो गया, एलिमेंट्री रिएक्शन है, दोनों का ऑर्डर इंटीग्रल वैल्यू है। आइए आगे बढ़ते हैं। कंसंट्रेशन अगर 3 गुना कर दिया है वॉल्यूम 1/3 करते हुए तो 3 का स्क्वायर और 3 की पावर 1, तो 9 इंटू थ्री ट्वेंटी सेवन टाइम्स आपका रेट बढ़ जाएगा। ओरली किया जा सकता है, ये आपका रिटर्न solution है, ये rate law, moles upon volume, moles upon volume, volume 1/3 कर दिया तो 27 का फैक्टर एक बाहर निकल कर आ जाता है। तो final rate will be 27 times of initial rate. हमसे यही पूछा rate of reaction increases by a factor of, that is answer is 27 times. आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Next question is from atomic structure. बहुत आसान सवाल, इससे आसान सवाल मुझे नहीं लगता JEE MAIN कभी पूछ सकता है। Ground state of atomic Fe, जिसका एटॉमिक नंबर दिया हुआ है, spin only magnetic moment is, आपको अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन निकालने हैं, जेड बराबर 26 का कॉन्फ़िगरेशन लिखकर और मैग्नेटिक मोमेंट कैलकुलेट कर देना है। ये Fe का ग्राउंड स्टेट कॉन्फ़िगरेशन लिखा, three D six four S two, four S two fully filled है। थ्री डी सिक्स की अगर हम बात करें तो चाहे तो डब्बा बना सकते हैं डी सिक्स के लिए। हुंड्स रूल को फॉलो करते हुए हम इसमें इलेक्ट्रॉन भर देंगे। तो ये हमारे पास डी के 5 ऑर्बिटल, हमें इलेक्ट्रॉन भरने हैं कितने, तो हमें इलेक्ट्रॉन भरने हैं हमारे पास 6 इलेक्ट्रॉन है, तो पहले सब में एक एक, फिर जिसमें मर्जी पड़े उसमें पेयरिंग कर दो with the reverse spin, right, उल्टी स्पिन के साथ। तो अनपेयर्ड कितने बचे, 4। जब अनपेयर्ड हमारे पास 4 बच रहे हैं तो आप देखिए मैग्नेटिक मोमेंट का फॉर्मूला लगा अंडर रूट 24, 4.9 आंसर आया। टेन पावर नाइन माइनस वन में पूछा है तो 49 इंटू टेन पावर माइनस वन हो गया, राउंड ऑफ कर दिया, आंसर आ गया 49। बहुत आसान सवाल, मुझे लगता ही नहीं मुझे इसमें बहुत ज़्यादा समझने और समझाने की ज़रूरत है, बहुत ईजीली आप इसे सॉल्व कर सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखने में काफ़ी डरावना है, बहुत सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स उन्होंने बना रखे हैं, अजीबो-गरीब उनके नाम हैं, लेकिन सवाल बहुत आसान है। परसेंटेज यील्ड का सिंपल सा सवाल है, आपके पास टाइम है, बाकी और कुछ नहीं आ रहा है, कैलकुलेट गुणा भाग करने का बहुत मन है, करिए, मज़े से सॉल्व करिए, आंसर परफेक्ट आएगा, राइट। तो आपके पास, आ, रिएक्शन दी हुई है, percentage yield of amide product, ये अमाइड है आपका इज, राइट। तो आपने रिएक्शन देखा, सबसे पहले दोनों रिएक्टेंट का मास दिया हुआ है, इनका मोल निकालना पड़ेगा। मो-, डाइफेनाइल अमीन यहाँ पर आपको दिया हुआ है और ये आपका एक, अ, एसिड डेरिवेटिव दिया हुआ है, एसिड हेलाइड बोल सकते हैं आप इसे। दोनों का मास दिया है, दोनों के मास से पहले दोनों के मोल निकालेंगे, मोल के बाद एल आर की बात करेंगे। ये two point two nine into ten power minus three यहाँ होना चाहिए था, ten power minus three one is to one में रिएक्ट करते हैं। अगर हम यहाँ पर इसे मैंने शॉर्ट फॉर्म में रिएक्शन को रिप्रेजेंट किया है फिनाइल को पी एच लिखते हुए, तो आप देखिए P H N H P H, अब हुआ क्या होगा, ये सी डबल बॉन्ड हो, ये पी एच तो हुई, सी एल हटकर ये यहाँ से ये एन इससे जुड़ गया है और ये रिएक्शन हो गई है। बाकी तो डिटेल किस मैकेनिज्म से और कौन से रिएजेंट से हुई वो ऑर्गेनिक वाले समझाएंगे। तो अगर हम इसे फिजिकल के हिसाब से देखें तो इस मॉलिक्यूल में सी एल हटकर ये जुड़ गया है, जितने इसके मोल है ए वन इस टू वन में रिएक्शन होकर ये सी एल और ये एन का एच मिलकर एच सी एल बाहर हो गया होगा। तो आप ध्यान से देखें तो one is to one mole ratio में ये एल आर साबित हो गया हमारा, ये two point two nine shift होकर इधर आ गया है, तो ये एल आर है तो इसका भी एक ही मोल बनना चाहिए था, या वन इस टू वन में तो यानी ten power minus three mole ही इसके बनने चाहिए थे। तो स्टोइकियोमेट्री के हिसाब से टेन पावर माइनस थ्री बनना चाहिए था। एक्चुअल मोल हमने इसका मॉलिक्यूलर वेट से सॉल्व करके निकाल दिया, ये आया। और जब हमने इसे सॉल्व किया तो परसेंटेज यील्ड आ रहा है seventy six point nine percent. Round off करेंगे नियरेस्ट इंटीजर में तो आंसर हो जाएगा सेवेंटी सेवन परसेंट। तो आप देखिए केवल कैलकुलेशन है, बाकी और कुछ भी नहीं है। परसेंट यील्ड का फॉर्मूला आपको पता ही होता है, क्या होता है परसेंट यील्ड का फॉर्मूला। तो percent yield is actual amount upon stoichiometric amount into hundred. ये हमारे पास परसेंट यील्ड का फॉर्मूला है। अमाउंट चाहे तो आप मास में रखिए और चाहे तो आप मोल्स में रखिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। मास ही मास में अगर कैलकुलेशन करेंगे तो थोड़ा सा हो सकता है ये वैल्यू आपका चेंज कर जाए, ये फिगर आपका अलग आ जाए, लेकिन उसका भी नियरेस्ट इंटीजर आपका सेवेंटी सेवन ही आने वाला है। तो correct answer for this question is seventy seven.
On complete reaction of FeCl3 with oxalic acid in aqueous solution containing KOH resulted in the formation of product A. The secondary valency of iron in the product A is. आपने क्या किया, FeCl3 लिया और इसमें डाल दिया आपने ऑक्सैलिक एसिड। solution को बेसिक करने के लिए KOH डाल दिया।
क्यू एच में से ओ एच माइनस तो क्या करेगा, यहाँ से प्रोटॉन निकाल लेगा और ये ऑक्सैलेट आयन बनेंगे जो आयरन के साथ क्या बना लेंगे, कॉम्प्लेक्स बना लेंगे, फेरिक ऑक्सैलेट। इसका होल थ्राइस। एफ ई प्लस थ्री का आप जानते हैं कोऑर्डिनेशन नंबर छः होता है, तो तीन ऑक्सैलेट आयन। यहाँ माइनस थ्री आएगा काउंटर करने के लिए, बाहर तीन के आ जाएंगे और थ्री के सी एल और प्लस क्या बनेगा, थ्री एच टू। ये कॉम्प्लेक्स बनेगा ए और इसमें इसका ये बाइडेंटेड लिगेंड है तीन, एक बाइडेंटेड लिगेंड दो कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएगा तो तीन छः कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएंगे, तो कोऑर्डिनेशन नंबर इसका आएगा छः। और आप जानते हैं बर्नर ने सेकेंडरी वैलेंसी किसको कहा था, कोऑर्डिनेशन नंबर को कहा था, तो यही बर्नर के अकॉर्डिंग क्या है, इसकी सेकेंडरी वैलेंसी है। तो इसमें जो आयरन की सेकेंडरी वैलेंसी होगी वो क्या होगी, six.
Next question is from chemical equilibria and बहुत आसान सा सवाल है, आप ध्यान से देखिए। एक रिएक्शन दिया हुआ है, अगर इस रिएक्शन की बात करें तो delta N G greater than zero है, इनफैक्ट वैल्यू निकाल सकते हैं, delta N G equals to plus one है, पॉजिटिव वन है। केपी दिया है, केसी दिया है, आपको पता है KP upon KC is equals to होता है R T to the power delta N G. ये फॉर्मूला लगाइए और आंसर निकालिए, केपी पता है, केसी पता है, सिंपल सॉल्व किया, KP KC R T delta N G one, KP KC R T T निकालना था, इजीली सॉल्व करेंगे, आंसर आ जाएगा टी बराबर 354 केल्विन के लगभग लगभग आंसर आएगा, नियरेस्ट इंटीजर यही हो जाएगा, तो that is a correct answer. बहुत आसान सवाल है, इससे आसान सवाल मुझे नहीं लगता JEE MAIN ने कभी पूछे। Uh, next question is from electrochemistry, again from the conductance part. KCl का कंडक्टिविटी दिया हुआ है यानी कापा दिया हुआ है और एसआई यूनिट में दिया हुआ है, रेसिस्टेंस दिया हुआ है यानी एक तरह से हमें जी दिया हुआ है, कंडक्टेंस दिया हुआ है। In a conductivity cell, same cell is filled with an HCl. KCl के बाद हमने HCl डाला उसी में KCl हटाकर, तो आपका कंडक्टेंस थोड़ा सा बढ़ गया होगा क्योंकि रेसिस्टेंस घट गया है। कापा हमसे पूछा हुआ है और आप देखिए यूनिट का यहाँ कोई लफड़ा नहीं है, तो हमने सीधा फॉर्मूला लगाया, वैल्यू रखी, cell constant same cell use किया है तो एल बाई ए का वैल्यू सेम रखना है और कुछ नहीं करना। तो KCl के लिए R is equals to rho L by A से ही हमने सॉल्व किया, तो R is equals to one upon kappa into L by A, तो L by A is equals to R into K. R हमें दिया हुआ है, कापा हमें दिया हुआ है, ये हमने सॉल्व कर लिया। एच सी एल के लिए भी हमने वही एल बाई ए यूज करते हुए कापा निकाल लिया, आर दिया हुआ था। ये थोड़ा सा मैं यहाँ पर आपको पिन पॉइंट करना चाहूँगा, वो ये आप इसे पूरा सॉल्व करोगे तब जाकर आपका आंसर आएगा। अगर आपने इसे दो प्लेस तक ले लिया, राउंड ऑफ नहीं करके चले, या पहले ही राउंड ऑफ किया और वो थोड़ा सा गलत कर दिया, तो ये नियरेस्ट इंटीजर में आपका आंसर 56 भी आ सकता है। क्यों? क्योंकि जब आप इसे सॉल्व करते हैं तो ये 56.9 आ रहा है, अगर थोड़ा भी ऊपर नीचे सॉल्व हो गया तो 56.45 भी हो गया अगर आपसे गलती से, तो आप इसका रिपोर्टेड आंसर 56 कर दोगे। मुझे लगता है JEE मेंस वाले आजकल एडमेंट हो रखे हैं, एक ही वैल्यू निकालना है और वही परफेक्ट आंसर उसे मान रहे हैं। JEE एडवांस फिर भी रेंज में आंसर देता है, JEE main रेंज में आंसर नहीं दे रहा, ये थोड़ी सी तकलीफ दे बात है। तो ऐसे कैलकुलेशन वाले सवाल को आपको केयरफुल होकर कैलकुलेट करना चाहिए। बाकी सवाल में बिल्कुल दम नहीं है, सिंपल फॉर्मूला अप्लाई करना है। एक आसान तरीका जो मुझे लगता है, आप दोनों के लिए इक्वेशन रखिए और उसे डिवाइड कर दीजिए तो शायद ज़्यादा आसानी से आप कैलकुलेट कर पाएंगे, राइट। बाकी सवाल बहुत आसान है। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Next is question from liquid solution, हमेशा आता है। 1 मोलल एक्वा solution दिया हुआ है, K four F E C N six का डिग्री ऑफ डिसोसिएशन यानी अल्फा दिया हुआ है, boiling point is equal to that of another solution, यानी कोई और सॉल्यूट डाला उसका एलिवेशन और इसका एलिवेशन सेम आ रहा है। 18.1% आपको दिया हुआ है, mass percent W by W दिया हुआ है, यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूट ए दिया हुआ है, नॉन इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूट यानी आयोटा आपको 1 लेना है, मोलर मास ऑफ ए कितना होगा। तो सिंपल सॉल्व कर देना है, कुछ नहीं करना। डेल्टा टी बी दोनों का बराबर किया, iota into K B, iota into K B M और बाकी एम सॉल्व कर देना है। ये स्मॉल एम निकालने का एक फॉर्मूला है, percent W by W upon hundred minus percent W by W into thousand, right. और यहाँ पर फिर हमने मास को मोल में बदल दिया है डिवाइड करके, तो ये स्मॉल एम बन गया है, आयोटा 1 लिख दिया है, राइट। और इस तरह से के बी के बी दोनों तरफ का कैंसिल हो गया है क्योंकि सॉल्यूट सॉल्वेंट दोनों जगह वाटर है। बाकी फिर कैलकुलेशन है और यहाँ से जब सॉल्व करेंगे तो बहुत ईजीली विदाउट एनी हसल आपको प्योर इंटीजर मिल जाएगा, which is the answer 85। So this is the correct answer for this question. आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। इससे आसान सवाल और कुछ नहीं होगा। क्लोरीन एटम पूछा है, वॉल्यूम दिया है एसटीपी पर, एसटीपी पर वॉल्यूम दिया है तो नंबर ऑफ मोल्स तो डायरेक्ट पता है, एनए से मल्टीप्लाई करो, एटम आ गए, सॉरी मॉलिक्यूल आ गए। और एटॉमिसिटी क्लोरीन की बात कर रहा है तो सी एल टू की बात होगी तो 2 से और मल्टीप्लाई करना है और कुछ नहीं है, राइट। तो ये मोल्स ऑफ क्लोरीन आ गए, नंबर ऑफ एटम्स, तो ये 2 का फैक्टर आ गया, एन ए से मल्टीप्लाई, ये आंसर राउंड ऑफ किया, आंसर 1 हो गया। बहुत ईजी क्वेश्चन, कुछ नहीं करना, राइट। पीवी बराबर एनआरटी का simple use. Next is question from solid state and it is conceptually अगर देखें तो it is a tough question, but अगर आपको डोपिंग के बारे में आइडिया है तो इट्स वेरी इजी।
KBr में डोपिंग हो गई किसकी, SrBr2 की, विद टेन पावर माइनस फाइव मोल परसेंट, यानी 100 मोल में टेन पावर माइनस फाइव मोल किसके आ गए, SrBr2 के। आपको पता है वन बी आर के लिए वन कटायन रिक्वायर्ड है, अगर हम यहाँ से स्टोइकियोमेट्रिक रेशियो देखें, लेकिन SrBr2 में दो बी आर एटम्स पर या दो बी आर ब्रोमाइड आयंस पर एक ही कटायन प्रेजेंट है एस आर प्लस टू, यानी एक एस आर प्लस टू के घुसने पर एक जगह खाली होती है, ऐसा हमें समझना है। तो नंबर ऑफ कटायनिक वैकेंसीज, कटायनिक वैकेंसीज खाली होंगी इन 1 ग्राम ऑफ KBr क्रिस्टल इज, राइट। अब सॉल्व कैसे करना है, सबसे पहले तो हमें ये देखना है 1 ग्राम ऑफ KBr क्रिस्टल में कितने KBr के एटम्स हैं या कितने KBr के यूनिट्स हैं। उसके बाद हमें ये बात करनी है कि जितने KBr के यूनिट्स हैं, राइट, उनका टेन पावर माइनस फाइव मोल परसेंट हमने SrBr2 डाला है, और SrBr2 मतलब एक एस आर डाला है तो एक वैकेंसी क्रिएट हुई है। आइए कैसे सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले तो हमने यही लिखा कि एक एस आर प्लस टू आयन से एक वैकेंसी क्रिएट होने वाली है, यानी जितने S R plus two ion हमारे पास होंगे उतनी ही वैकेंसीज होंगी। अब हम मैथमेटिकली हुए कि मोल परसेंट SrBr2 जो है वो टेन पावर माइनस फाइव है, राइट, टू टोटल मोल्स ऑफ, तो कितनी वैकेंसीज होंगी। तो सबसे पहले one upon one up one one nine, that is the moles of KBr into N A, that is the number of units of KBr। 100 यूनिट में टेन पावर माइनस फाइव है तो इतनी यूनिट में कितनी होंगी, तो 100 में टेन पावर माइनस फाइव, एक में टेन पावर माइनस फाइव हंड्रेड और इतनों में मल्टीप्लाई कर दिया, that is the number of cationic vacancies. Multiply करते रहिए, आसान सा सवाल है, बाकी इधर उधर गुणा भाग करने पर आपको इजीली एक नियरेस्ट इंटीजर 5 मिल जाएगा। So conceptually it is a strong question, it is a tough question, but calculation wise it is very easy. अगर आपको डोपिंग आता है तो आप बहुत आसानी से इसे कर सकते हैं। आइए बढ़ते हैं अगले सवाल पर।
मेसिटाइल ऑक्साइड में टोटल नंबर ऑफ अगर अपन क्या देखें, कार्बन कार्बन सिग्मा बॉन्ड तो कितने होंगे, इसका स्ट्रक्चर बना लो पहले तो। ये मेसिटाइल ऑक्साइड का स्ट्रक्चर है। एल्डोल कंडेंसेशन में एसीटोन के एल्डोल कंडेंसेशन में बनता है, एल्डोल कंडेंसेशन कराते हैं एसीटोन का, तब ये मेसिटाइल ऑक्साइड बनता है। इसमें 3 सिग्मा बॉन्ड और 3 6 7, ये 8 9 10 11 12 और 3 15 सिग्मा बॉन्ड होंगे इसमें। The total number of carbon carbon sigma bond in mesityl oxide, carbon carbon sigma bond पूछा है तो कार्बन कार्बन सिग्मा बॉन्ड तो यार 15 नहीं होंगे, टोटल हो गए तो 1 2 3 4 5, कार्बन कार्बन सिग्मा बॉन्ड तो 1 2 3 4 5 ही होंगे, 1 2 3 4 5, तो इसका आंसर आएगा 5।